नमस्कार, Sarvdharam sangam में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र भाटी। 30 जून की आधी रात जब घड़ी की सुई जैसे ही आगे बढ़ी और 1 जुलाई में प्रवेश किया, तभी से भारतीय इतिहास भी कर व्यवस्था की दृष्टि से एक नए युग में दाखिल हो गया, क्योंकि उसी वक्त से, वक्त से पूरे देश में gst लागू हो गया। लेकिन तब से लेकर आज तक हमारे देश का एक बड़ा तबका इस बात को लेकर इतना कंफ्यूज है कि आखिर ये gst है क्या भला और पुरानी कर व्यवस्था इससे कैसे अलग है, अब टैक्स कितने स्लैब हैं टैक्स के और पहले क्या थे, रोजमर्रा की चीजें सस्ती हुई हैं या महंगी। सवाल यह भी है कि टैक्स कैसे वसूला जाएगा। ऐसे ढेरों सवाल आपके जहन में उठ रहे होंगे। लेकिन आज भले ही gst को लागू हुए कई दिन बीत गए हों, लेकिन शायद आपको अभी भी आपको इन तमाम सवालों का जवाब नहीं मिल रहा होगा। तो आइए आज हम आपको समझाते हैं कि gst क्या है, साथ ही आपको बताएंगे कि पहले की कर व्यवस्था और gst में क्या फर्क है। साथ ही आज इस कार्यक्रम के जरिए आपके हर सवाल का जवाब देने की भी हम कोशिश करेंगे। इसके लिए हमें आप कॉल भी कर सकते हैं, क्योंकि आज gst से जुड़े आपके हर सवाल का जवाब यहां दिया जाएगा। और हमारे साथ स्टूडियो में आज मौजूद हैं सीए मनमोहन खेमका जी, जो कि gst एक्सपर्ट हैं। खेमका साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अगर हम बात करें खेमका साहब gst को लेकर, gst भले ही ये तीन शब्द हैं, लेकिन इनको लेकर पूरा देश ये सोचने पर मजबूर हो गया कि आखिरकार ये gst बवाल क्या है। मैं एक पत्रकार हूं, अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे खुद को अभी तक इस बात को लेकर कंफ्यूजन है कि gst क्या है। देश को बदलने की बात की जा रही है, आर्थिक आजादी कही जा रही है इस बात को, और यही एक वजह है कि 1947 के बाद से सिर्फ तीन बार आधी रात को संसद का संयुक्त सत्र बुलाया गया और चौथी बार gst लागू करने के लिए। ये gst क्या है सर?
भाटी साहब नमस्कार, और अपने सभी दर्शकों का भी मैं नमस्कार करता हूं। gst जैसा कि प्रधानमंत्री महोदय ने बड़े सरल शब्दों में बताया कि गुड्स एंड सर्विसेज पे लगने वाला ये गुड एंड सिंपल टैक्स है। गुड और सिंपल टैक्स इसको क्यों कहा गया? अभी तक आज़ादी से पहले से लेके और अब तक जब भी हम गुड्स और सर्विसेज के ऊपर टैक्सेशन की बात करते थे तो कई तरीके के टैक्स लगते थे, जैसे कि एक्साइज ड्यूटी लगती थी मैन्युफैक्चरिंग एंड प्रोडक्शन के ऊपर।
जी। हम्म।
जब हम उन्हीं मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स को बेचने जाते थे तो उसके ऊपर वैट लगता था।
हम्म।
और फिर जब हम सर्विसेज देते थे किसी को या लेते थे तो Service Tax हमारे पे लगता था। इसी तरीके से Luxury tax, entertainment tax, entry tax, इस तरीके के तकरीबन 14-15 टैक्स राज्यों के द्वारा या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा गुड्स एंड सर्विसेज पे लगाए जाते थे।
जी।
बड़े समय से ये डिमांड थी कि इन सारे टैक्सों को मिलाकर के कोई एक टैक्स लगा लिया जाए जिससे कि सरलीकरण हो जाए, उपभोक्ता को भी ये समझ में आए कि मेरे ऊपर कौन सा टैक्स लगने वाला है, कोई एक टैक्स, अलग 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 तरीके के टैक्स मुझे ना लगें।
हम्म।
दूसरा, जो भी ये टैक्स लग रहे हैं हमारे सिस्टम में वैल्यू एडिशन के तौर पे लगते हैं।
जी।
जैसे कि हर सप्लाई चेन में मैन्युफैक्चरर से लेकर के अंतिम उपभोक्ता तक जब तक वस्तुएं और सेवाएं पहुंचती हैं, बीच में कई इंटरमीडिएटरी प्रोसेस होते हैं, बहुत सारे प्रोसेस गुड्स के ऊपर करने पड़ते हैं या बहुत ज़्यादा वैल्यू एडिशंस होती हैं।
हम्म। हम्म।
हर स्टेज पे नया टैक्स, एक नए तौर पे पूरी वैल्यू पे टैक्स लगता है और पीछे की जो वैल्यू दे के आए हैं उसका हमें क्रेडिट मिल जाता है।
जी। हम्म। हम्म।
तो इसको हम इनपुट टैक्स क्रेडिट व्यवस्था कहते हैं।
हम्म।
एक्साइज में, सर्विस टैक्स में और वैट में अलग-अलग तरीके से ये व्यवस्था चलती है।
जी।
लेकिन अगर आप देखें तो अभी तक हमारे देश में सेंटर के कुछ टैक्स थे और राज्यों के कुछ टैक्स थे।
हाँ। जी बिल्कुल।
तो होता क्या था कि सेंटर के टैक्सों का आ, हमारे को फायदा स्टेट के टैक्सों के लिए नहीं मिलता था, रिवर्ट नहीं मिलता था, और स्टेट के टैक्सों का हमारे को फायदा या क्रेडिट हमारे को सेंट्रल के taxes को पे करने के लिए नहीं मिलता था।
रिवर्ट नहीं मिल पाता था। जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
जैसे सिंपल शब्दों में मैं बताऊं तो एक्साइज ड्यूटी की पेमेंट करने के लिए वैट का बेनिफिट हमें नहीं मिलता था और इसी तरीके से वैट की पेमेंट करने के लिए सर्विस टैक्स या एक्साइज ड्यूटी का बेनिफिट नहीं मिलता।
हम्म।
तो उस समय से होता क्या था कि ये टैक्स कॉस्ट का पार्ट बन जाते थे वस्तुओं की और सेवाओं की, और उपभोक्ता को इसके ऊपर भी दूसरा टैक्स देना पड़ता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
बड़े समय से ये डिमांड थी उपभोक्ताओं की भी और इंडस्ट्री की भी कि इससे उत्पादन महंगा होता है, वस्तुएं और सेवाएं महंगी होती हैं, कि सारा मिला के एक टैक्स लगा दिया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आज हमने वो देखा है सत्तर साल के इंडिपेंडेंस के बाद फर्स्ट जुलाई उन्नीस सौ दो हज़ार सत्रह को हम इस स्टेज में पहुंचे हैं कि हमने पूरे देश में एक कर प्रणाली, अप्रत्यक्ष कर की एक प्रणाली को लागू कर पाए हैं और संघीय व्यवस्था होने के बावजूद भी जिस खूबसूरत तरीके से इसको लागू कर पाए हैं, तो ये अपने आप में इतना महत्वपूर्ण बन गया।
हम्म। हम्म। जी।
तो मैं समझता हूँ कि ये पूरी संसद का, प्रधानमंत्री महोदय का और राष्ट्रपति महोदय का ये उचित निर्णय है कि इसको सेंट्रल हॉल में उतनी ही महत्वपूर्णता के साथ किया जाए जितना कि हमने आज़ादी की आ, का दिन मनाया और आज़ादी की पच्चीसवीं और पचासवीं वर्षगांठ मनाई।
जी। जी, जी।
ये सीधा सवा सौ करोड़ों से लुगा जुड़ा हुआ टैक्स सिस्टम है, तो इसके लिए ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है।
हम्म। इसमें अगर खेमका साहब मैं आपसे समझना चाहूँ कि पहले अगर हम कोई सर्विस कोई भी हम काम करते थे तो सेल टैक्स नंबर लेते थे, स्टेट में होता था, क्या कहा जाए अगर मैं एक व्यापार करता हूँ, कोई भी व्यापारी, क्योंकि हमारे बहुत सारे व्यापारी ऐसे हैं जिनको नहीं समझ में आ रहा अभी भी, जो जो बड़े बड़े व्यापारी उनके पास बहुत सारे सीएज होते हैं, एडवाइजर्स होते हैं, उन लोगों के पास नहीं होते हैं।
हम्म। जी।
मैं आपसे ये समझना चाहूँगा इसमें कौन कौन से taxes हैं जो gst के अंडर में आ गए हैं, अब उनकी ज़रूरत नहीं है।
देखिए, अगर हम इसको तीन क्षेत्रों में बांट दें, पहला मैन्युफैक्चरिंग, दूसरा वस्तुओं का क्रय एवं विक्रय और तीसरा सेवाएं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो मैन्युफैक्चरिंग पे एक्साइज ड्यूटी लगती थी हमारे को, जब भी हम कोई वस्तुएं पैदा करते थे, मैन्युफैक्चर करते थे तो एक्साइज ड्यूटी लगती थी और मैन्युफैक्चरर या चाहे वो फैक्ट्री छोटे वाले हों या बड़े, उनको एक्साइज में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता था। जो व्यक्ति इंपोर्ट करते थे उनको बेसिक कस्टम ड्यूटी के अलावा हमारे को एक काउंटर वैलिंग ड्यूटी, जो एक्साइज की काउंटर वैलिंग होती है जिसको कॉमन सेंस में सीवीडी के नाम से जानते हैं, और एक सैड स्पेशल एडिशनल ड्यूटी वो देनी पड़ती थी जो वैट के काउंटर वैलिंग होती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी तरीके से जब हम वही वस्तुएं जो उत्पादन की हुई वस्तुएं उनको बेचते थे तो राज्य सरकार उसके ऊपर वैट लगाती थी।
हम्म, जी जी। हम्म।
और गुड्स को प्रोड्यूस करने में जो सेवाएं लगी उसके ऊपर, या जैसे कि टेलीकॉम टेलीकम्युनिकेशन की सेवाएं हैं, प्रोफेशनल्स की सेवाएं हैं, यूटिलिटी सर्विसेज हैं, इन सब के ऊपर सेवा कर सर्विस टैक्स लगता था।
जी। जी। हम्म। हम्म।
और अलग-अलग जगह पर जैसी जैसी रिक्वायरमेंट है, एक ही व्यक्ति को तीन तीन चार चार जगहों में भी as a importer, as a manufacturer, as a trader, as a service provider registration लेना पड़ता था।
हम्म। हाँ। हम्म।
gst व्यवस्था लागू होने से एक व्यापारी को केवल एक रजिस्ट्रेशन लेना है और वो लेना है gst का रजिस्ट्रेशन।
gst का रजिस्ट्रेशन।
तो ये सारे रजिस्ट्रेशन डिफरेंट डिफरेंट लॉ में अब खत्म हो जाएंगे।
उसको बाद अगर वो हरियाणा में काम करे, पंजाब में करे, उत्तर प्रदेश में करे, मध्य प्रदेश में करे, कहीं भी अलग अलग सेल टैक्स नंबर लेने का या सर्विस टैक्स नंबर लेने की कोई ज़रूरत नहीं होगी उसको अब।
नहीं, कुछ व्यापारी जो पैन इंडिया बेसिस पे काम करेंगे, अलग-अलग स्टेट्स में भी काम करेंगे, उनको हर एक ऐसी स्टेट में जहां से वो टैक्सेबल गुड्स या टैक्सेबल सर्विस की सप्लाई कर रहे हैं, हर उसे स्टेट में एक रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा।
हम्म। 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 जी।
उसकी वजह यह है कि अब हम एक <coughs> अब हम एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्सेशन रिजीम में पहुंच रहे हैं।
जी, जी, जी।
इस डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्सेशन रिजीम का मतलब यह है कि जहां पर सेवाएं और वस्तुएं कंज्यूम होंगी, जहां पर अल्टीमेट उपभोक्ता है, उस राज्य को उसका टैक्स मिलना चाहिए।
हाँ। हम्म। जी। टैक्स मिलना चाहिए। खेमकर साहब, मैं आपसे चर्चा को आगे बढ़ाऊंगा। एक दर्शक है हमारे साथ फोन लाइन पर। जी नमस्कार, क्या नाम है आपका, कहां से बोल रहे हैं?
जी नमस्कार सर।
जी अपना नाम बताइए और सवाल पूछिए।
जी मेरा नाम मनोज है।
जी मनोज बताएं।
जी मुझे मुझे जानना था कि मैं एक व्यापारी हूँ और छोटा सा मेरा कारोबार है, बहुत बड़ा टर्नओवर मेरा नहीं रहता है।
जी।
तो मैं ये जानना चाह रहा था कि जैसे इसमें कहा जा रहा है कि जो हर महीने इसमें जो टैक्स भरना, जो रिटर्न फाइल करनी होगी, तो मैं क्या जानना चाह रहा था क्या ये हमको भी करना पड़ेगा छोटे व्यापारियों को या सिर्फ बड़े व्यापारी ही इसे करेंगे, और अगर करना पड़ेगा तो किस तरीके से करना पड़ेगा?
हम्म। जी ठीक है मनोज। खेमका साहब, इनका सवाल भी आपने सुना है। इनका कहना कम शब्दों में यही है कि वो छोटे व्यापारी हैं, खुदरा उनका व्यापार वो करते हैं, तो उनको किस तरह से करना है इसमें?
तो मनोज जी, जो छोटे व्यापारी हैं उसको gst में एक सुविधा दी गई है कि जिनका सा, सालाना टर्नओवर पिचहत्तर लाख रुपए से अधिक नहीं है वो कंपोजिशन स्कीम में जा सकते हैं। उस कंपोजिशन स्कीम में नियम ये है कि जो भी वस्तुएं या सेवा वस्तुएं आप खरीदेंगे वो आप रजिस्टर्ड डीलर से खरीदेंगे और उसके ऊपर कंपोजिशन का रेट लगा करके आप उसे आगे बेच सकते हैं। और ऐसे व्यापारियों को जो कंपोजिशन में जाना चाहेंगे उनको क्वार्टरली रिटर्न भरनी है, मंथली रिटर्न नहीं भरनी है। तो ये बड़ी सुविधा सरकार ने दी है।
जी।
आगे चल के इसकी लिमिट सरकार बढ़ा भी सकती है, इस पिचहत्तर लाख को और भी आगे ले जा सकती है।
खेमका साहब, अगर मैं बात करूं, आपने बोला कि राष्ट्रपति जी ने भी और प्रधानमंत्री जी का आप धन्यवाद कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं उस वक्त की जब राष्ट्रपति, मौजूदा राष्ट्रपति pranav mukharjee उस वक्त में यूपीए गवर्नमेंट में वित्त मंत्री जब ये रहे थे, उस दौरान इन्होंने पेशकश की थी gst को लाने की, लेकिन शायद पिछली सरकार किसी वजह से या तो वो देश को समझा नहीं सकी कि आखिरकार gst ज़रूरी है, उससे फ़ायदा है या नुकसान है, वो लाने में कामयाब नहीं हो पाए।
जी।
लेकिन यहाँ पर आज के मौजूदा modi सरकार gst लेकर आई है। आखिरकार अभी इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? क्या इससे बड़ा फ़ायदा होने वाला था? क्या इससे टैक्स सिस्टम जो बदलाव हो रहे हैं, क्या उससे कुछ सुविधाएं बढ़ने वाली हैं, कुछ इजी होने वाला है? क्योंकि ये भी कहा जाता है, सबसे बड़ा सवाल इसमें यह भी है, चाहे वो सेल टैक्स हो या कोई भी टैक्स डिपार्टमेंट हो, कि करप्शंस भी उसमें इतने ही ज़्यादा अधिक हैं।
जी।
तो क्या इन सब चीज़ से निजात मिलेगी, उसकी ज़रूरत इसलिए पड़ी है, फिर और क्या वजह आप देखते हैं?
देखिए, gst एक बहुत बड़ा रिफॉर्म था, तो ये कहना कि यूपीए सरकार विफल हो गई या नहीं ले आ पाई और ये सरकार ले आ पाई, मैं कहूँगा कि इस इस बहस में या इस डिस्कशन में हमें नहीं जाना चाहिए।
जी।
हो क्या रहा है कि ये तो जो प्रयास जारी हैं ये सन 2000 से जारी हैं और 15-17 साल के एफर्ट्स के बाद, और ना केवल केंद्रीय सरकार के एफर्ट्स के बाद, सभी राज्यों की सरकारों के और सभी पार्टियों के सम्मिलित एफर्ट्स के बाद आज हम ये फर्स्ट जुलाई को ये दिन देख पाए हैं।
जी।
तो ये पिछले 15-17 सालों में इस लॉ को इवॉल्व किया गया है और सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि तकरीबन 15 अलग-अलग तरीके के taxes को इसमें समाहित करना था और एक ऐसी व्यवस्था लोगों को देनी थी जो सरल हो और सरलता से समझ में भी आए।
हम्म। जी।
तो उसमें इतना समय लग गया तो ठीक है, बट फिर भी आज हमने इसको अचीव कर लिया और मैं कहूँगा कि ये सम्मिलित एफर्ट है सभी का और सारे ही दलों ने, सारे ही पॉलिटिकल पार्टीज ने, बिजनेसमैन ने, बिजनेस कम्युनिटी ने, सभी को ने इसका इसमें बड़ा योगदान दिया है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसा नहीं समझना चाहिए, थोड़ा सा डिले हम मान सकते हैं कि प्रोसेस हुआ, पर कोई बात नहीं, आज हमने ये देखा है, ये सभी को लाभान्वित करेगा।
हाँ। हाँ।
दूसरा प्रश्न जो आपका था कि क्या जो करप्शन एक मेन मुद्दा था वो क्या इस व्यवस्था से हमको निजात मिल पाएगी क्या?
जी। हम्म। हम्म। जी।
हाँ तो राठी साहब, इसमें व्यवस्था अब ना केवल पर्सनल हाथों में नहीं रहेगी ज़्यादा, ये व्यवस्था अब टेक्नोलॉजी ड्रिवन होगी और बहुत सारा प्रोसेसिंग का काम हमारा टेक्नोलॉजी के थ्रू ऑनलाइन होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो करप्शन के मौके और करप्शन के लिए चांसेस बहुत कम इस व्यवस्था में रह जाएंगे।
ठीक है।
बाकी जैसे जैसे व्यवस्था में नियंत्रण और एडमिनिस्ट्रेशन होगा, हम समझते हैं कि करप्शन इससे कुछ कम ही होगा, ज़्यादा नहीं होगा।
इससे अगर मैं बात करूं खेमका साहब आपसे, gst का आने से आम उपभोक्ता को क्या फायदा मिलेगा?
देखिए, आम उपभोक्ता को राठी साहब क्या फ़ायदा मिलेगा इससे कि उसको टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं देना पड़ेगा।
जी।
जैसा मैंने बताया कि उत्पादन पे एक्साइज ड्यूटी लगती थी।
यहाँ पर रोकना चाहूंगा खेमका साहब, आप आपसे चर्चा में आगे बढ़ाऊंगा, लेकिन एक दर्शक हैं जो कि सवाल पूछना चाहते हैं, क्योंकि हमने कार्यक्रम में भी ये भी कहा था कि बहुत सारे लोगों के जहन में बहुत सारे सवाल हैं।
जी। जी।
जी नमस्कार, क्या नाम है आपका, कहां से बोल रहे हैं आप?
जी मैं गौरव त्यागी बोल रहा था गाजियाबाद से।
जी बताएं, सवाल पूछें आप।
आ, सर मेरा सवाल ये है कि कल मैं एक होटल में खाना खाने गया था।
जी।
आ, तो वहाँ पे ना दो तरह के टैक्स मुझे दिखाई दिए, एक स्टेट गवर्नमेंट का और एक सेंट्रल गवर्नमेंट का।
हम्म।
तो मेरा पूछना ये है कि दोनों taxes मिला के बारह परसेंट होते हैं या बारह बारह परसेंट अलग taxes लिए जाते हैं?
देख, हाँ गौरव जी, दोनों taxes मिलाकर के एक टैक्स रेट बनेगा।
जी खेमका साहब, इन जी।
अगर 18 परसेंट का टोटल टैक्स रेट है तो 18, 12 का है तो 12 और 28 का है तो 28। तो रेस्टोरेंट के अंदर टोटल टैक्स आपको 18 परसेंट का लगा होगा अगर आपने 18 अगर रेस्टोरेंट में खाना खाया है, और 9-9 परसेंट central tax और state tax. देखिए, हमें ये समझना पड़ेगा कि ये हमारी संघीय व्यवस्था है। हम भारतवर्ष में राज्यों के भी कुछ जिम्मेदारी है और कुछ सर, सेंट्रल सरकार की भी कुछ जिम्मेदारी है। दोनों को ही अपनी अपनी व्यवस्थाएं चलाने के लिए कर चाहिए। तो एक ही ट्रांजैक्शन में दोनों लोगों के टैक्स हैं जो पहले अलग अलग लगते थे, अब एक ही gst के माध्यम से दोनों टैक्स लगते हैं, पर उपभोक्ता को मैक्सिमम टैक्स वही लगता है जो gst काउंसिल ने निर्धारित किया है।
चलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। सवाल मेरा वही था कि आखिरकार एक आम उपभोक्ता को क्या फायदा मिलने वाला है?
देखिए, पहले क्या होता था कि व्यापारी पे अंतिम व्यापारी तक सामान पहुंचने में और उपभोक्ता तक सामान पहुंचने में एक्साइज ड्यूटी के ऊपर भी वैट लगता रहता था और एक्साइज ड्यूटी का बेनिफिट किसी भी व्यापारी को मैन्युफैक्चरर के आगे मिलना बड़ा मुश्किल होता था।
जी। हम्म।
अब क्या होगा कि एक gst लगेगा और जैसे जैसे व्यापार चेन में वो वस्तुएँ और सुविधाएँ आगे बढ़ेंगी।
हम्म।
कंज्यूमर तक केवल फाइनल प्राइस के ऊपर जितना gst है वो ही लगेगा, टैक्स के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा।
हम्म।
तो इससे कंज्यूमर को सस्ती सुविधाएँ मिलने की उम्मीद है।
ठीक है। मनमोहन जी, अगर मैं बात करूं इसमें आमतौर पर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि अगर मैं बात करूं बिहार से, बिहार से लोग या उत्तर प्रदेश से लोग सोचते हैं कि दिल्ली से सामान खरीद लिया जाए ताकि वहां पर सस्ता मिल जाएगा। अगर बेटी की शादी है और उसको सामान देना है, कुछ साथ में गिफ्ट देना है, तो उसको दिल्ली से खरीद लिया जाए ताकि वहां पर कुछ सस्ता पड़ जाएगा।
हम्म।
तो क्या इसमें जो प्राइस थे क्या वो सभी राज्यों में एक हो जाएंगे या फिर थोड़ा बहुत अंतर रहेगा, कोई बड़ा अंतर नहीं रहेगा, ऐसा कुछ बदलाव आएगा?
देखिए, सभी राज्यों में अब ये एक एक देश एक कर व्यवस्था ऐसा है और कुछ लोग इसको अलग अलग तरीके से देख रहे हैं, पर मैं इसको वाकई एक देश और एक कर के माध्यम से देखता हूँ।
जी। हम्म।
और मोटे तौर पे अलग अलग राज्यों में एक ही वस्तु के ऊपर एक ही तरीके का और एक ही रेट का कर रहेगा।
हम्म। अब रोकूंगा मैं आपको एक बार फिर से यहाँ पर, क्योंकि दर्शक हैं जो कि बहुत सारे उत्सुक हैं, सवाल पूछना चाहते हैं।
बहुत हाँ जी जी जी
जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
जी
जी, मैं पंकज बोल रहा हूँ दिल्ली से।
जी अपना सवाल पूछे पंकज आप।
जी, मेरा सवाल ये है कि जैसे हमने सुना था gst से पहले भी कि इसको प्रमोट भी किया जाता है ये कह के कि वन नेशन वन टैक्स, लेकिन अभी भी इसमें जैसे हम पढ़ते हैं, जैसे देखा जा रहा है कि इसमें कहीं कहीं दो दो तीन तीन taxes अभी भी दिखाई दे रहे हैं।
जी।
तो ये वन नेशन वन टैक्स कैसे रहा? इसमें तो अभी भी दो दो तीन तीन taxes लग रहे हैं, जैसे cgst और S G S G S T, अलग अलग दो दो तीन तीन टैक्स अभी भी इंक्लूड है इसके अंदर।
खेमका साहब, वाकई एक अहम सवाल है, ये सवाल बहुत सारे दर्शकों के जहन में चल रहा होगा।
हाँ। देखिए, टैक्स एक ही है, जैसा मैंने अभी अपने पिछले प्रश्न के उत्तर में बताया, टैक्स एक ही है, लेकिन उस टैक्स के दो भाग कर दिए गए हैं, एक केंद्रीय सरकार के लिए और एक राज्य सरकार के लिए। और क्योंकि हम संघीय व्यवस्था में हैं तो दोनों सरकारों को अपनी अपनी जिम्मेदारियां निभाने के लिए कर चाहिए, तो वो कर लेकिन आपसे कस्टमर से एक ही टैक्स के रूप में वसूला जा रहा है, केवल नोमेनक्लेचर अलग अलग है। और जिस राज्य को पहुंचना चाहिए और जिस केंद्रीय सरकार को जो उसका हिस्सा मिलना चाहिए उसको देने के लिए सेंट्रल gst और स्टेट gst ये दो टैक्स अलग अलग लगाए गए हैं। अदरवाइज ये एक ही टैक्स है और कंज्यूमर को या व्यापारी को इसमें डिस्टिंग्विश करने में कोई बहुत परेशानी का काम नहीं है। एक सिंगल रेट दिया गया है और उसके फिर आधे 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 भाग को cgst, आधे भाग को sgst मोटे तौर पे ऐसा निर्धारित किया गया है।
यानी कि ये कहना शायद गलत नहीं होगा कि सरकार को जितना कर आदमी से या व्यापारी से चाहिए वो उतना ले रही है, बस फर्क इतना आएगा कि उसको चार जगह दो जगह ना लेकर एक बार में वन टाइम वो ले रही है।
जी बिल्कुल, एक बार में वन टाइम ले रही है, बस हमें थोड़ा सा अपने लेवल पे बाइफर्केशन करके कोड डालने की बात है कि हम ओरिजिन के तौर पे ही आज जिसको जितना जाना है उतना चला जाए।
हम्म।
राज्य सरकार को जितना जाना है उतना राज्य सरकार के पास चला जाएगा और जितना केंद्रीय सरकार के पास जाना है उतना केंद्रीय सरकार के पास चला जाएगा।
खेमका साहब, एक एक और अहम सवाल आपसे जानना चाहूँगा। आमतौर पर यह देखा जाता है कि कोई भी सामान लेके जाते हैं, बड़े बड़े ट्रक जाते हैं, अगर हम स्टेट चेंज करते हैं, अगर हम हरियाणा से पंजाब में एंट्री करते हैं, एमपी से छत्तीसगढ़ में जाते हैं या फिर किसी और राज्य, बिहार से झारखंड में हम जाते हैं, जो बॉर्डर एरिया होता है, लंबी लंबी कतारें वहाँ पर लग जाती हैं।
जी। जी। जी।
हालांकि ये कहा गया है कि अभी उनको जो पोस्टेज जो थी, जो चेक पोस्ट थे, उनको ख़त्म कर दिया गया है।
जी।
तो क्या वाकई वहाँ पर अब कोई इस तरह की व्यवस्था नहीं होगी? अब वो लंबी लंबी कतारें नहीं रहेंगी, जाम भी नहीं रहेगा, इस सब से निजात मिलेगी कम से कम एक आम आदमी को?
जी जी, जो इस पूरी व्यवस्था का स्वरूप तैयार किया गया था उसमें एक प्रणाली लगाई गई थी ई वे बिल।
जी। हम्म।
तो जब भी कोई पचास हज़ार रुपये या उससे अधिक का माल एक स्टेट से दूसरी स्टेट या एक जगह से दूसरी जगह जाएगा विद इन द स्टेट भी, तो एक ई वे बिल इशू करने की बात थी जिसको कि अभी छः महीने के लिए स्थगित कर दिया गया है।
हम्म। जी।
और उस व्यवस्था का स्वरूप यही रखा गया था कि एक बार जब ये ई वे बिल बन जाएंगे और ये सिस्टम चालू हो जाएगा और एक सिस्टम और लगेगा आर एफ डी आई, उसमें स्टिकर लग जाएगा और उसी पे सारी इलेक्ट्रॉनिक एंट्री हो जाएगी।
हम्म।
और जब वो इंस्पेक्टर जो रास्ते में कहीं भी आपकी इंस्पेक्शन करेगा अगर, तो उसके पास ऐसी मशीन रहेगी जो उसको रीड कर सकती है, तो उसको केवल आधा मिनट लगेगा उसको रीड करने में और वो आपके व्हीकल को जाने देगा।
हम्म। जी। हम्म। जी।
और जो ये चुंगी व्यवस्था है ये बिल्कुल समाप्त हो जाएगी जब पूरे तौर पे gst के ई वे बिल का सिस्टम हमारे देश में लागू हो जाएगा।
वो हम्म। हम्म। लागू हो जाएगा तो वाकई जब एक परिवर्तन देखने को मिलेगा।
हाँ जी।
चलिए एक और दर्शक हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। जी नमस्कार, सवाल पूछे आप अपना।
नमस्कार सर। सर मेरा नाम अजय कांत है।
जी सवाल पूछा जाएगा अंत आप।
आ, सर मैं एक कपड़ा व्यापारी हूँ, मामूली सा छोटा सा कपड़ा व्यापारी हूँ सर, और मैं ये जानना चाहता हूँ कि जब से gst लागू हुआ है तो क्या हम जैसे छोटे व्यापारियों को भी gst नंबर लेना जरूरी है और कब कब तक ले सकते हैं सर?
जी।
देखिए, जो भी कपड़ा व्यापारी हैं और उनका जो टर्नओवर है सालाना, अगर वो 20 लाख रुपए से अधिक होने वाला है तो उनको भी gst नंबर लेना ज़रूरी है, क्योंकि अब कपड़े पे भी gst लागू है। तो अगर आपका 20 लाख से ऊपर है टर्नओवर या होने वाला है और आप समझते हैं तो आपको gst नंबर लेना ज़रूरी है। और अभी तक अगर आपने नहीं लिया हुआ है तो 30 दिन का आपके पास समय है, 30 दिन के अंदर आप अप्लाई कर दीजिए और अपना नंबर प्राप्त कर लीजिए।
यहाँ पर खेमका साहब, मैं और इसी से एक सवाल जोड़ना चाहूँगा कि बहुत सारे हमारे छोटे व्यापारी ऐसे हैं जो लेना चाहते हैं gst नंबर क्या प्रोसेस होता है इसके लिए, क्या-क्या महत्वपूर्ण दस्तावेज इसके लिए उनको चाहिए होंगे, कितना वक्त लगेगा उनको gst नंबर लेने में, कैसे उनको काम करना, अगर छोटा सा ब्रीफ आप हमारे दर्शकों के लिए दे सकें तो।
हम्म। देखिए, gst नंबर लेना कोई बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत ही सरलीकरण व्यवस्था है।
जी।
आपको ऑनलाइन जाकर के अपना एप्लीकेशन फॉर्म फाइल करना है और जो भी हमारे परिचय पत्र हैं, हमारे एड्रेस के प्रूफ हैं, हमारी आईडी का प्रूफ है, जो भी एक व्यापारी के केवाईसी डॉक्यूमेंट है, व्यापार के स्थल की इंफॉर्मेशन है, उसका आधार नंबर है, ये सारी इंफॉर्मेशन देके, इसके प्रूफ दे करके हम अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं और बहुत ही जल्दी उसका रिस्पॉन्स आकर के परमानेंट आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
अगर मैं बात करूँ कि मध्य वर्गीय व्यापारी की, तो gst के आने से क्या उसको कुछ लाभ मिलेगा या फिर उसको सुविधाएं कुछ और ज़्यादा मिलेंगी?
देखिए, gst के आने से मध्यम वर्गीय व्यापारियों के लिए सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होगा कि जो एक्साइज ड्यूटी पीछे लगी हुई का बेनिफिट वो अपने उपभोक्ताओं का या अपने आगे के व्यापारियों को नहीं पहुंचा पाते थे, अब क्योंकि एक टैक्स लगेगा तो पूरा का पूरा टैक्स वो मध्यम वर्गीय व्यापारी भी अपने उपभोक्ताओं को या आगे के व्यापारियों को उसका लाभ पहुंचा पाएंगे।
हम्म।
तो ये सबसे बड़ी फ़ायदा मध्यम वर्गीय व्यापारियों के लिए है। और अब उनको अलग-अलग व्यवस्थाओं से, अलग-अलग टैक्सों से जूझने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
मान लीजिए कि वो फर्स्ट स्टेज एक्साइज डीलर की तौर पर रजिस्ट्रेशन कराने की उनकी पहले ज़रूरत थी, अगर उनको एक्साइज का बेनिफिट देना है, अब उसको नहीं करने की ज़रूरत है। अगर वो सेवाएं कुछ लेते थे या अगर उनको कुछ ऐसी सेवाएं जिनके ऊपर उनको रिसिपिएंट के तौर पे टैक्स देना होता था, अब उनको Service Tax का अलग नंबर लेने की ज़रूरत नहीं है। तो केवल एक मध्यम वर्गीय व्यापारी को केवल एक रजिस्ट्रेशन लेना है और वो अपना संपूर्ण कार्य कर सकता है।
हम्म।
और साथ में मध्यम वर्गीय व्यापारियों में भी अगर 75 लाख से कम की टर्नओवर है सालाना, तो वो कंपोजिशन स्कीम में जा सकता है और मंथली रिटर्न के बजाय क्वार्टरली रिटर्न भर सकता है, तिमाही रिटर्न भर सकता है।
जी। इसमें यह भी कहा जा रहा है कि इसमें रिटर्न एक महीने में कई बार भरनी होंगी या साल में कई बार भरनी होंगी। इसका जरा विस्तार से बताइए कि बहुत सारे लोग इस बात को लेकर बड़े कंफ्यूज है कि अब तक तो साल में एक बार भरते थे सेल टैक्स, हम चार बार भर देते या दो बार भर देते थे उसके बाद, लेकिन अब बहुत ज़्यादा रिटर्न भरने का वो प्रोसेस हो गया है।
जी। नहीं, देखिए ऐसा नहीं है, बल्कि सरकार ने सुविधा की है gst रिजीम में।
हम्म।
रिटर्न तो आपको हर महीने भरनी है, क्योंकि हर महीने एक टैक्स पीरियड है और एक स्मूथ ट्रांजिशन के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर महीने कंप्लाइंस होते रहें।
हम्म।
लेकिन रिटर्न दिखने में तीन है महीने की, लेकिन वास्तव में एक है।
हम्म।
बल्कि सुविधा ये बनाई गई है कि आप अपनी सेल की या सप्लाई की रिटर्न भर दीजिए। तो जब आप अपनी सप्लाई की रिटर्न भरेंगे तो आपका जो बायर है उसकी परचेज की या इनवर्ड की रिटर्न उसको अपने आप मिलेगी बन करके, सिस्टम के द्वारा उसको उसकी रिटर्न मिल जाएगी।
अच्छा।
उसके बाद उसको उसको चेक करना है और कहीं भी कोई डिफरेंस है तो व्यापारी वर्ग आपस में बात करके उन डिफरेंसेस को ख़त्म कर सकते हैं और फिर अपनी मंथली रिटर्न 20 तारीख तक भर सकते हैं।
हम्म।
अभी भी हम ये काम करते थे, परचेज की रिटर्न, सेल्स की रिटर्न, ये दोनों हम भरते थे और फिर एक मंथली भरते थे। भरते एक ही रिटर्न में थे तो इसलिए हमें ये नहीं लगता था कि हम अलग-अलग भर रहे हैं।
जी।
पर ये सारी डिटेल जो अलग-अलग रिटर्नों के माध्यम से या डिटेल्स के माध्यम से मांगी गई हैं, ये हमें पहले भी देनी होती थी, बल्कि अब उसका ऑटो रिकंसिलेशन हमें नेटवर्क प्रोवाइड करेगा और हमारे फाइनल रिटर्न भरने से पहले कर देगा।
हम्म। हम्म।
तो ये मैं समझता हूँ इसको एक सुविधा के तौर पे देखा जाना चाहिए।
हम्म। जी।
और इसमें से मिसमैचिंग का बड़ा पीछे तीन साल में मिसमैचिंग की बड़ी दुविधा हुई है व्यापारियों को, तो वो बल्कि इससे दूर हो जाएगी और धीरे-धीरे कम हो जाएगी जब एक बार सिस्टम प्लेस में आ जाएगा तो।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। यहाँ पर खेमका साहब, अगर मैं बात करूँ, बहुत सारे बड़े व्यापारी हैं, उनके कारोबार हैं, एक के कई कई कारोबार हैं, वो अपनी एक फैक्ट्री से, एक शोरूम से, एक दुकान से अगर मैं कहूँ, उससे दूसरी जगह अपने ही कारखाने में, अपने ही शोरूम पर अगर वो माल मंगाते हैं तो क्या उस पर भी कोई टैक्स लगेगा?
जी। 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 देखिए अब जी जी।
तो इससे पहले नहीं, उसमें कोई टैक्स नहीं था अभी।
देखिए अब व्यवस्था क्या हो गई है कि अगर आप किसी भी स्टेट में अलग से कार्य कर रहे हैं, वहाँ आपकी अलग ब्रांच है, वहाँ आपका अलग वेयर हाउस है या डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर है, तो आपको हर स्टेट में एक रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी है, क्योंकि जैसा हमने बताया कि डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, तो जहाँ जहाँ सेवाएं जाएंगी या जहाँ जहाँ गुड्स जाएंगे, वस्तुएं जाएंगी, उस स्टेट को टैक्स मिलना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
तो वो व्यवस्था अब लागू की गई है कि अगर आप अपनी ही ब्रांच को भी स्टॉक का ट्रांसफ़र करते हैं, दिल्ली से मान लीजिए उत्तर प्रदेश में स्टॉक का ट्रांसफ़र करते हैं, तो उसको भी सप्लाई माना जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये व्यवस्था केवल करों को एक स्टेट से दूसरी स्टेट में ले जाने के लिए है, पर इसमें वैल्यूएशंस में कि आप उसका प्राइस क्या रखें, इसके लिए सरकार ने छूट दी है।
जी। हम्म। हम्म।
उसने कहा है कि जब भी किसी को क्रेडिट मिलना है तो वैल्यूएशन आप दोनों ऑफिसेज के दोनों ब्रांचों के बीच में स्वतः निर्धारित कर सकते हैं कि किस प्राइस पे एक, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में माल ट्रांसफ़र करना है।
हम्म। उसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होगा।
उसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं है।
जी।
तो आप अपनी सुविधा अनुसार जितने आपके पास क्रेडिट है उसके अनुसार अपनी प्राइसिंग कर सकते हैं और इससे आपकी वर्किंग कैपिटल पे भी कोई फ़र्क नहीं आएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक बड़ी एप्रीहेंशन है और लोगों में भ्रम है कि इससे वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी।
जी।
तो प्राइसिंग में रिलैक्सेशन करने की वजह से, वैल्यूएशन में रिलैक्सेशन की वजह से ये जो वर्किंग कैपिटल बढ़ने वाला भ्रम है ये दूर हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
ऐसा कोई भ्रम ना रखें।
जी, एक और अहम सवाल यहाँ पर खेमका साहब मेरे जहन में है कि gst के लागू होने से हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था को कितना फायदा होने वाला है?
जी। जी। देखिए, ये पिछले एक साल में जिस तरीके से काले धन के खिलाफ मुहिम चली और फिर डिमोनेटाइजेशन का ये स्कीम आई, ये तो हमें सभी को पता ही है कि एक पैरेलल व्यवस्था हमारे देश में चलती है जो केवल कैश की व्यवस्था है।
जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
उसमें कुछ व्यवस्था काले धन से जुड़ी है, कुछ व्यापार इसी तरीके के हैं जिसमें चलता ही कैश में लेन देन है और वो कभी भी रिकॉर्ड में नहीं आ पाता, तो पता नहीं चल पाता कि हमारा पूरा घरेलू उत्पाद है कितना।
जी। हाँ। हम्म। हम्म।
अब इस व्यवस्था को आने से ज़्यादा से ज़्यादा लोग टैक्स नेट में आएंगे, ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी, सभी लोग मेन धारा से जुड़ेंगे, मुख्य धारा से जुड़ेंगे और taxes एक जगह से दूसरी जगह आसानी से पहुंचेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आप पीछे कोई भी टैक्स पे करके आए हैं उसका क्रेडिट आपको आगे मिलेगा, जब तक कि सरकार ने पॉलिसी मेजर के तौर पे उसको डिनाई नहीं किया।
जी। आगे मिल जाएगा, हाँ।
जैसे कुछ चीज़ों पे सरकार ने डिनाई कर दिया कि गाड़ियों से रिलेटेड कोई भी टैक्स हम नहीं देंगे, या कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई भी टैक्स फैक्ट्री के, मकान, ऑफिस के या वेयर हाउस के कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई भी टैक्स का क्रेडिट नहीं देंगे।
हम्म। हम्म। नहीं देंगे, हाँ। हम नहीं देंगे बाद, हाँ हाँ।
इसके अलावा जो भी टैक्स आप पे करके आ रहे हैं जिस तरीके, तो उनका सबका बेनिफिट आपको मिलेगा।
हम्म।
तो इससे ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होगी और व्यवस्था, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो अर्थव्यवस्था को फायदा भी, टैक्स भी ज़्यादा, जो लोग जो लोग
हम्म। और टैक्स भी ज़्यादा ज़्यादा कलेक्ट होगा इससे, ये ये भी जी।
आ, सिस्टम की लूपहोल की वजह से टैक्स की चोरी कर पाते थे, काफ़ी हद तक इसमें रुक जाएगी।
हाँ। चोरी करते, चोरी काफी हद तक इस पर रुक जाएगी। चलिए, चूंकि बहुत बड़ा मुद्दा है ये खेमका साहब, एक दिन में नहीं खत्म हो सकता, टाइम का पता नहीं लगा।
जी। जी सर, बिल्कुल।
आज हम इस चर्चा को यहीं विराम देंगे, लेकिन आने वाले वक्त में हम आपको और भी कोशिश करेंगे gst के हर एक पहलू के बारे में बारीकी से समझाने के लिए। फिलहाल आज के लिए बस हमें इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
नमस्कार।
Sarvdharam sangam, धर्म के सच्चे प्रहरी।